आज हम बात करने वाले हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री के गुजरे जमाने के लोकप्रिय अभिनेता प्रेमनाथ की। इन्होंने अपने फिल्मी करियर में हीरो से लेकर खलनायक का किरदार बखूबी निभाया था। दर्शकों ने इनके दोनों ही किरदारों को काफी सराहा। इन्होंने अपने फिल्मी करियर में डेढ़ सौ से ऊपर फिल्मों में काम किया और अपनी एक अलग छवि बनाई। तो जानते हैं इस दिग्गज अभिनेता के बारे में। बॉलीवुड इंडस्ट्री के मशहूर अभिनेता प्रेमनाथ का जन्म इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ छब्बीस को पाकिस्तान में हुआ था। विभाजन के बाद ये अपने परिवार के साथ जबलपुर रहने चले गए। अगर बात की जाए इनके फिल्मी करियर की, तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत सन उन्नीस सौ अड़तालीस में आई फिल्म Ajit के साथ की थी। इस फिल्म में इनके किरदार को काफी पसंद किया गया था। इनको इस फिल्म में काम करने का मौका इनके चाचा पृथ्वीराज कपूर की वजह से मिला। हुआ यूं कि जब ये विभाजन के बाद जबलपुर रहने आए, तब इन्होंने अपने चाचा पृथ्वीराज कपूर को फिल्मों में शामिल होने के लिए पत्र लिखा। इंस्पेक्टर का बेटा होने के कारण नाथ को सेना में भेजा गया, लेकिन एक दिन नाथ ने अपने पिता को एक पत्र लिखकर बंदूक खरीदने के लिए सौ रुपए मांगे और उन्हीं पैसों से वो मुंबई आए और अभिनेता बनने के लिए अपने चाचा पृथ्वीराज कपूर से मिले। इन्होंने पृथ्वी थिएटर ज्वाइन कर लिया। वो पृथ्वीराज कपूर के पृथ्वी थिएटर के शुरुआती सदस्यों में से एक थे। अपनी पहली फिल्म के बाद इन्होंने बरसात, नौजवान, आन जैसी सुपरहिट फिल्मों में काम किया। आपको बता दें, अपने करियर के शुरुआती दौर में इन्होंने बतौर हीरो अभिनय किया था, लेकिन बाद में ये खलनायक के किरदार में उभरे। इन्होंने एक खलनायक का किरदार बखूबी निभाया था। इनके खलनायक के किरदार को भी दर्शकों ने बेहद पसंद किया और इनकी आखिरी फिल्म हम दो थी, जो बड़े पर्दे पर उन्नीस सौ पचासी में रिलीज हुई थी। इस फिल्म के बाद इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री से दूरियां बना ली। अगर बात करें इनकी पर्सनल लाइफ की, तो इन्होंने बॉलीवुड इंडस्ट्री की मशहूर अदाकारा बीना राय से साल उन्नीस सौ इक्यावन में शादी की थी। शादी से इन्हें दो बेटे हुए। कई साल एक दूसरे के साथ बिताने के बाद अभिनेत्री को नर्वस ब्रेकडाउन हो गया था। नाथ ने उनका साथ अंतिम वक्त तक उनकी देखभाल करते हुए बिताया। आपको बता दें, अभिनेता के खराब स्वास्थ्य की वजह से इन्होंने तीन नवंबर उन्नीस सौ बानवे को इस दुनिया को अलविदा कह दिया। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको दिग्गज अभिनेता प्रेमनाथ के बारे में जानकर, और आपको उन प्रेमनाथ की कौन सी फिल्म सबसे अच्छी लगती है? हमें अपनी राय कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए।